Hello, welcome to Tez Education. Madhya Pradesh patwari परीक्षा के लिए सामान्य प्रबंधन के ऐसे प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूं जो पहले पूछे जा चुके हैं। तो दोस्तों इन सभी प्रश्नों को आप अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि भारत में लेखा मानक एक इस विषय में व्याख्या करता है, अर्थात लेखा मानक वन जो है भाई वो किस विषय में व्याख्या करना है ये आपको बता देना है। तो आप हमेशा याद रखना कि भारत का जो लेखा मानक फर्स्ट है यह लेखांकन नीतियों के प्रकर प्रकटीकरण के बारे में जो है क्या करता है भाई, व्याख्या करता है। क्लियर है। अब आपको ये भी याद रखना है कि ये जो मानक है यह विवरणों में महत्वपूर्ण लेखांकन नीति प्रकटीकरण का वर्णन करता है। लेखांकन नीतियां जो विभिन्न प्रकार की होती हैं उनको स्पष्ट तरीके से व्यक्त करना ही क्या रहता है भाई, प्रकटीकरण रहता है। ठीक है भाई, प्रकटीकरण की क्रिया होती है। प्रकटीकरण अर्थात प्रकट। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि आवेदन प्रपत्र पर विवरणों के लिए क्या शब्द दिया जाता है जिसमें सामान्य रूप से उम्मीदवार का नाम, जन्मतिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति आदि का पता जो है शामिल होता है। तो आप हमेशा याद रखना ये होता है आपका क्या भाई, व्यक्तिगत जानकारी ये होती है। ठीक है, व्यक्तिगत जानकारी में व्यक्ति का नाम होता है, जन्म तिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति और उसका एड्रेस। ठीक है, ये सारी चीज़ें जो रहती हैं वो क्या कहलाता है भाई, व्यक्तिगत जानकारी कहलाती है। ठीक है, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि लेखाकरण का प्राथमिक कार्य निम्नलिखित में से क्या है। तो आप याद रखना लेखाकरण का जो प्राथमिक कार्य होता है भाई, लेखा लेखा जोखा किया जाता है। क्यों किया जाता है भाई लेखा जोखा, क्यों जो है लिखकर जो है पूरा रिकॉर्ड रखा जाता है भाई, ये इसलिए रखा जाता है ताकि वित्तीय लेन देन, ठीक है भाई, इसका प्रमुख कार्य क्या होता है, लेखा जोखा रखने का प्रमुख कार्य वित्तीय लेन देन से ये संबंधित रहता है। इसका प्राथमिक कार्य क्या होता है, वित्तीय लेन से संबंधित। प्रश्न है देखिएगा, वित्तीय लेन में उसे संपत्ति और देयताओं की जानकारी देना होता है। उसके पास कितनी पूंजी है, रोकड़, माल, लाभ, हानि आदि इसकी स्पष्ट रूप से जानकारी जो है देता है लेखाकरण। ठीक है भाई, रिकॉर्ड रखना। प्रश्न है आकस्मिक देयताएं किसमें दिखाई देती हैं, जो अचानक से देना पड़े। ठीक है, जो अचानक से देनदारी आ जाए वो किसमें दिखाई देती है। तो हमेशा याद रखना भाई ये जो है तुलन पत्र के लिए लेखा पर नोट्स में जो है दिखाई देती है। ठीक है भाई, विकल्प डी इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि वित्तीय प्रबंधन का निर्णय प्रकार्य जो है कौन से निर्णयों में खंडित किया जा सकता है। तो भाई वित्तीय प्रबंधन का जो निर्णय प्रकार्य है यह निवेश, वित्तीयन और परिसंपत्ति प्रबंधन निर्णयों में खंडित किया जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रशिक्षण के कौन से क्षेत्रों में से एक कर्मचारी को उसकी समस्याओं को सफलतापूर्वक निपटान करने के लिए भाई तैयार करता है। तो प्रशिक्षण के कौन से क्षेत्रों में भाई कर्मचारी को उसकी समस्याओं से निपटने के लिए जो है तैयार करता है? ये है आपका कौन सा भाई? समस्या समाधान प्रशिक्षण। कौन सा प्रशिक्षण भाई? समस्या समाधान प्रशिक्षण है जो किसी भी कर्मचारी को उसकी समस्याओं के सफलतापूर्वक निपटान करने के लिए भाई पूरी तरह से तैयार करता है। प्रश्न है कि संयुक्त प्रभावन क्षमता और किस पर जो है योगदान में परिवर्तन के प्रभाव का मापन करती है। भाई संयुक्त प्रभावन जो है यह क्षमता और ईपीएस पर योगदान में परिवर्तन के प्रभाव का मापन करती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब भाई ईपीएस क्या होता है? तो ईपीएस से तात्पर्य जो है प्रति अंश आय से होता है। इसका तात्पर्य है कि अंशों से कंपनी की लाभदायकता कितनी प्रभावित हो रही है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन से नियम के अंतर्गत जो है ट्रायल बैलेंस अर्थात शेष परीक्षण का मिलान हमेशा होना चाहिए। तो भाई शेष परीक्षण अर्थात ट्रायल बैलेंस का जो मिलान है वो हमेशा प्रत्येक डेबिट का एक तदनुरूप क्रेडिट होता है, इससे जो है मिलान हमेशा होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक बैंक समाधान विवरण को किसकी सहायता से तैयार किया जाता है? तो एक बैंक समाधान विवरण को हमेशा तैयार किया जाता है भाई रोकड़ बही के बैंक कॉलम और बैंक विवरण की सहायता से। नेक्स्ट प्रश्न है कि लोग अपने कार्य में बेहतर प्रदर्शन करते हैं जब उन्हें सहायक प्रतिक्रिया दी जाती है और वे किसके अंतर्गत आते हैं? तो भाई लोग अपने कार्य में बेहतर प्रदर्शन करते हैं जब उन्हें सहायक प्रतिक्रिया दी जाती है और वे संबंध की आवश्यकता के अंतर्गत भाई आते हैं। ठीक है, विकल्प सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नौकरी के वर्गीकरण जैसे सीईओ, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, कार्यकारी निदेशक के रूप में निम्न में से किसके साथ जुड़े रहते हैं भाई? तो ये जुड़े रहते हैं शीर्ष प्रबंधक के साथ। ठीक, विकल्प ए इसका सही जवाब। नेक्स्ट प्रश्न है कि धन वक्तव्यों के उपयोगों और स्रोतों को किसके हिस्से के रूप में परीक्षित किया जाएगा? धन वक्तव्यों के उपयोगों और स्रोतों को भाई परीक्षित किया जाएगा किसके रूप में भाई? निधि प्रवाह विश्लेषण के हिस्से के रूप में भाई परीक्षित किया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिफल की आवश्यक दर जो कि ऋण निवेश को शेयर धारकों के हितों का संरक्षण करने के लिए बनाई जानी चाहिए। तो इसका सही जवाब आपका विकल्प बी, ऋण की लागत। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रबंधकों की परिष्कृत प्रणालियाँ विकसित करने में मदद करता है जिससे सूचना पर बेहतर नियंत्रण मिलेगा। जिसका सही जवाब है आपका विकल्प ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि पूंजीगत व्यय जो है किसमें परिलक्षित होगा? तो आप हमेशा याद रखना कि जो पूंजीगत व्यय है यह बैलेंस शीट अर्थात तुलन पत्र में परिलक्षित होगा। ठीक है, बैलेंस शीट को हिंदी में क्या कहते हैं? तुलन पत्र। नेक्स्ट प्रश्न है कि नियंत्रण विस्तृति को निर्धारित करने का सूत्र किसने प्रस्तुत किया? तो भाई नियंत्रण विस्तृति को निर्धारित करने का जो सूत्र है यह बी ए ग्रेक्यूनास ने जो है प्रस्तुत किया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो हमें इसे याद रखना, यहाँ पर जो कथन है वो सही नहीं है, ये है आपका मुद्रा का कालांतराल मान नहीं होता। ठीक है भाई, विकल्प सी। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा निधि का स्रोत है? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जो निधि का स्रोत है भाई वो कौन सा है? केवल इमारत की बिक्री, शेयर जारी करना, लिया हुआ जो है सावधि ऋण, और ये पूरे के पूरे भाई क्या है? निधि का स्रोत है। नेक्स्ट प्रश्न है, एक अनूठा प्रतीक जो कि ब्रांड का एक हिस्सा होता है किसके रूप में जाना जाता है? तो हमेशा याद रखना, एक अनूठा प्रतीक जो कि ब्रांड का एक हिस्सा होता है यह लोगो के रूप में भाई जाना जाता है। ठीक है भाई, लोगो। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है कि संख्यात्मक पदों में दी गई भविष्य अवधि के अपेक्षित परिणामों को भाई संदर्भित किसके द्वारा किया जाता है? तो ये भाई बजट के द्वारा निर्धारित किया जाता है, बजट जो है इसे संदर्भित करता है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि जब कोई क्रेता लाभांश रहित दिनांक पर किसी विक्रेता से शेयर खरीदता है तो कौन लाभांश प्राप्त करेगा? जिसका सही जवाब है विकल्प डी, विक्रेता। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से व्यक्तिगत मूल्यांकन गतिविधियों में से किसमें मूल्यांकनकर्ता को कर्मचारी के व्यवहार के प्रबल और कमजोर पहलुओं का वर्णन करने के लिए कहा जाता है? इसका सही जवाब है विकल्प बी, निबंध मूल्यांकन। नेक्स्ट प्रश्न है कि भाई निम्नलिखित में से प्रबंधन शैली, उत्पादन के प्रति निम्न सरोकार और लोगों के प्रति निम्न सरोकार के द्वारा अभिलक्षित किया जाता है। तो इसका सही जवाब है भाई आपका विकल्प ए, अबंधता या अहस्तक्षेपी। नेक्स्ट प्रश्न है कि व्यक्ति फैसले और निर्णय लेने में वस्तुनिष्ठ, विश्लेषणात्मक और अवैयक्तिक हो जाता है। तो भाई ऐसा व्यक्ति कैसा? भाई चिंतनशील व्यक्ति, ठीक है, फैसले और निर्णय लेने में वस्तुनिष्ठ, विश्लेषणात्मक और अवैयक्तिक हो जाता है। प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सा धन का स्रोत है? तब याद रखना दिए गए विकल्पों में धन का स्रोत भाई इमारत की बिक्री, शेयर जारी करना, लिया हुआ सावधि ऋण, ये सभी जो है धन के स्रोत हैं। तो ऐसे ही हम पूरे आपको 1500 प्लस ऑब्जेक्टिव प्रश्न उपलब्ध कराएँगे प्रबंधन के, जी हाँ सामान्य प्रबंधन के। तो हर वीडियो आप जरूर देखिएगा और पटवारी का फ्री प्रैक्टिस बैच चल रहा है तो वो आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा।